हेलो वेलकम गाइस तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ shortcuts जो हम कीबोर्ड के थ्रू यूज़ करेंगे, या यूँ कह सकते हो दस छोटे और इंपॉर्टेंट shortcuts जिसके थ्रू आप अपने काम को एक्सेल में ईजी बना सकते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो जैसे कि पहला है हमारे पास how to select entire table, right. तो अगर मेरे पास ये डेटा है और अगर मुझे इस डेटा को जैसे हम ऐसे माउस से सेलेक्ट करते हैं तो मुझे इसको कीबोर्ड से सेलेक्ट करना है, तो क्या करना है, मुझे अपने टेबल पे आना है। जैसे मान लो मैं ए वन पे हूँ और मैंने कंट्रोल ए दबाना है तो मेरा ये पूरा का पूरा सिलेक्ट हो गया टेबल, राइट। अगर मान लो मैं इस टेबल में कहीं पर भी कोई गैप नहीं है, पूरा फिल्ड है टेबल, और मैं उसके बाद किसी भी सेल पे आके कंट्रोल ए दबाऊँ, दबाऊँगा तो मेरा पूरा टेबल सिलेक्ट होगा, ठीक है। आते हैं अगले शॉर्टकट पे, how to put borders in table. अगर जैसे कि हम लोग को टेबल में बॉर्डर लगाना होता तो हम क्या करते हैं, हमने टेबल सेलेक्ट किया इस वाले ऑप्शन पर और हमने यहाँ से ऑल बॉर्डर कर दिया, राइट। तो ये लग गया मेरा बॉर्डर। लेकिन अब मुझे इसको शॉर्टकट के थ्रू करना है तो मैं क्या करूँगा, पूरे टेबल सेलेक्ट करूँगा। शॉर्टकट के लिए की प्रेस करनी पड़ेगी ऑल्ट एच बी ए। देखो हो गया सेलेक्ट, आपका पूरा का पूरा बॉर्डर लग गया, ठीक है। हम अगले शॉर्टकट पे आते हैं, how to select row. अगर जैसे मैंने एक रो सेलेक्ट किया टू सिक्स टेन, ठीक है। तो अगर मुझे कीबोर्ड से करना है तो मैंने क्या करना है, जैसे मैं दो नंबर रो सेलेक्ट करना है तो दो पे आऊँगा, शिफ्ट स्पेस, पाँच को करना है तो पाँच वाले नंबर पे आऊँगा, शिफ्ट स्पेस, आठ वाले को करना है तो आठ वाले पे आऊँगा और शिफ्ट स्पेस, ठीक है। तो इस तरीके से आपका रो सेलेक्ट हो गया। अगला है how to select column. तो कॉलम के लिए जैसे मैंने मैंने बी के लिए बी पे रख के माउस पे क्लिक किया तो सिलेक्ट हो गया, डी पे डी कॉलम पे गया, माउस को यहाँ डी पे रखा और सिलेक्ट करा तो सिलेक्ट हो गया। अब अगर मुझे ये शॉर्टकट कीबोर्ड से करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं बी पे गया और यहाँ से कंट्रोल दबा के स्पेस दबाऊंगा तो ये मेरा बी कॉलम सेलेक्ट हो गया। डी पे गया, कंट्रोल दबा के स्पेस दबाया तो मेरा ये डी कॉलम सेलेक्ट हो गया। एफ पे गया, कंट्रोल दबा के स्पेस दबाया तो मेरा ये कॉलम सेलेक्ट हो गया, राइट। अब उसके बाद अगर देखते हैं how to filters on table. Table पे फिल्टर कैसे लगती है, जैसे मान लो इस टेबल का हेडर सेलेक्ट कर लो और होम पे हैं ही हम, ये अप्लाई फिल्टर वाला शॉर्ट एंड फिल्टर है, यहाँ पर फिल्टर पे क्लिक कर दोगे तो देखो आपका ये फिल्टर यहाँ पर लग गया। लेकिन मुझे इसको शॉर्टकट के थ्रू लगाना है तो मुझे इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा एक शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट और एल, ठीक है। तो मुझे करना क्या है, मैंने पूरे के पूरे इस हेडर को सिलेक्ट किया और कंट्रोल शिफ्ट और एल एक साथ दबाऊंगा तो मेरा फिल्टर लग गया, ठीक है। और कंट्रोल शिफ्ट एल से फिल्टर भी हट जाएगा। अब है मेरा how to select any specific filter value. इसका मतलब क्या हुआ, जैसे अगर आपके किसी टेबल पे फिल्टर लगा हुआ है और आपको कोई भी स्पेसिफिक वैल्यू, जैसे यहाँ पर मेरा एक रीजन है सेंट्रल ईस्ट वेस्ट और मैंने ईस्ट सेलेक्ट करना है तो मैंने सेलेक्ट ऑल पे हटाना होगा और ईस्ट को सिलेक्ट करके ओके करना होगा, तो मेरा लग गया यहाँ पर ईस्ट पे डेटा सारा। अब मुझे ये शॉर्टकट के थ्रू करना होगा तो क्या करेंगे हम, इस पे हम लोग पूरा जो है रीजन वाला कॉलम है, इसको पूरे को सिलेक्ट करके यहाँ से ऑल्ट दबा के डाउन एरो करेंगे। फिर जो सिलेक्ट ऑल है यहाँ से स्पेस लगा, स्पेस दबा के सिलेक्ट को अनसेलेक्ट करेंगे। देन ईस्ट पे जाके यहाँ पर हम लोगों ने फिर से स्पेस दबाया तो सिलेक्ट हो गया और एंटर मारा तो देखो ये वैल्यू मेरी सिर्फ ईस्ट की आ गई, राइट। कंट्रोल शिफ्ट एल दबा के फिर से हमने फिल्टर को पूरे को हटा दिया। अब है how to put bold borders in cell और टेबल। बोल्ड बॉर्डर्स का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लो मैं ए पे हूँ, ए वन पे, तो मैंने यहाँ पर इसको ऐसे थिक बॉर्डर कर दिया। मान लो मैं यहाँ पर हूँ तो थिक बॉर्डर कर दिया, ठीक है, इस तरीके से। तो इसके लिए शॉर्टकट क्या की होगी, ऑल्ट एच बी और टी, ठीक, देखो आ गया। मान लो मैं यहाँ पर हूँ, ऑल्ट एच बी और टी, ठीक है, इस तरीके से ये हो गया मेरा बोल्ड बॉर्डर्स के लिए, ठीक। अब आते हैं हम लोग how to change in accounting format. अब जैसे कि आपको दिख रहा है ये कोई यूनिट प्राइस है, ये जनरल फॉर्मेट में, राइट, ये सेल्स अमाउंट है जनरल फॉर्मेट में। तो बेसिकली अगर इसको आप यहाँ से सिलेक्ट करके इस पे जाओगे अकाउंटिंग पे, तो देखो इस तरीके से आ गया है ना कि वन के बाद यहाँ पर कॉमा आ गया और 98 के बाद डॉट लगा के दो ज़ीरो आ गई। तो इसको शॉर्टकट के थ्रू हम कैसे कर सकते हैं, हम लोगों ने करना क्या है, हम लोगों ने सिलेक्ट करना है कॉलम, ऑल्ट एच और के दबाना है। एच कॉलम सेलेक्ट करा, ऑल्ट एच और के दबाना है, तो देखो ये मेरा अकाउंटिंग फॉर्मेट में आ जाएगा जिस फॉर्मेट में हमें चाहिए, राइट। उसके बाद हमारे पास आ गया how to fill empty cells with same value, right. अब जैसे कि मान लो मैं यहाँ से कुछ डेटा उड़ा देता हूँ, जैसे कि मान लो यहाँ से मैंने ये वेस्ट का ना कुछ डेटा यहाँ से उड़ा दिया, ठीक है। अब मुझे नहीं पता यहाँ पर क्या है, मुझे किसने बोला कि यार जो एम्प्टी फिल है उसको वेस्ट से फिल कर दो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैंने पूरा टेबल सेलेक्ट किया, यहाँ पर कंट्रोल जी प्रेस करूँगा, उसके बाद मैं यहाँ पर स्पेशल है इस पे जाऊँगा, यहाँ ब्लैंक पे क्लिक करूँगा, ओके करूँगा, तो ब्लैंक सेल जितने भी होंगे ना मेरे, देखो ये सारे ब्लैंक सेल सेलेक्ट हो गए। अब तुम्हें क्या करना है, बस खाली सिलेक्ट सिलेक्शन जैसा है उसको वैसे रहने दो, कुछ करना नहीं है, बस पहले टाइप कर दो वेस्ट, टाइप कर दिया मैंने डब्ल्यू ई एस टी और कंट्रोल दबा के एंटर मार दो, तो देखोगे अब आपका सारा डेटा जो है फिल हो गया वेस्ट से। अगर आप इसको फिल्टर लगा के चेक करोगे तो देखो यहाँ पर सब में डेटा आ चुका है वेस्ट, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर सब में फिल हो चुका है, राइट। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। अब अगला है how to transpose value, right. अब जैसे मान लो ये मेरा हेडर है, ठीक है, अभी तो ये मेरा हॉरिजेंटली है, अब मुझे इसे वर्टिकली, मतलब वर्टिकली इसको करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल सी से कॉपी करो, यहाँ पर आ जाओ, कंट्रोल सी से कॉपी करके आ, क्या कहते हैं, कंट्रोल ऑल्ट वी प्रेस करो, तो आपका पेस्ट स्पेशल का ये pane start, task pane start हो गया या फिर इसका पॉपअप स्टार्ट हो गया। यहाँ पर ट्रांसपोज है, इस पर चेक बॉक्स पे क्लिक कर दो और ओके कर दो, तो देखो ये आपका ये जो वैल्यू यहाँ पर हॉरिजॉन्टल थी ये आपकी वर्टिकल हो गई, राइट। तो आई होप आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और इस पर कमेंट्स करें कि आपको ये पसंद आई कि नहीं, और अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं तो आप इसके लिए और भी कमेंट करके सीख सकते हैं। Thank you so much.